नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ realme narzo 50a है आपके पास, 50i है या कोई और मॉडल है, तो उसमें आप notification and status bar ki setting kaise कर सकते हैं। इसके लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको notification and status bar का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इस पर क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे ये फुल सेटिंग है notification and status bar की। तो यहाँ पे अगर आपको डेटा यूसेज डिस्प्ले करना है अपने नोटिफिकेशन ड्रॉर में, यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ दिस मंथ इतना एमबी आपका यूज़ हुआ है। तो इस टाइप से अगर आप शो करना चाहते हैं तो इसे ऑन रहने देंगे। और pull down lock screen notification drawer, अगर यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे अगर आप नोटिफिकेशन ड्रॉर को ऑन इनेबल रखना चाहते हैं ताकि यहाँ पे नोटिफिकेशन आपको शो हो जाए, तो ये वाला ऑप्शन ऑन रहने देने, देना है। और अगर आपको नहीं चाहिए आप ऑफ कर सकते हैं, तब आपका लॉक स्क्रीन पे नोटिफिकेशन ड्रॉर नहीं खुलेगा, ठीक है। और इसके बाद मैनेज नोटिफिकेशन का ऑप्शन आ जाता है, यहाँ पे जाके आप ये नोटिफिकेशन वगैरह मैनेज कर सकते हैं। इसके लिए अलग से वीडियो बना रखी है, जाके देख लेंगे how to stop notification. और इसके बाद यहाँ पे status bar ki setting आ जाती है, टाइम का ऑप्शन यहाँ पे शो होता है। तो यहाँ पे आप आवर्स और मिनट वाला टाइम शो करना चाहते हैं या फिर आवर्स मिनट और सेकंड शो करना चाहते हैं, यहाँ पे जो टाइम आता है, या फिर do not show, do not show कर देंगे तो ये गायब हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे टाइम नहीं शो हो रहा है। और यहाँ पे अगर ये वाला शो करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और शो बैटरी परसेंटेज, तो यहाँ पे आप बैटरी परसेंटेज लगा सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बैटरी परसेंटेज इस टाइप से ये शो होता है। और आइकन के बाहर करना चाहते हैं तो आइकन के बाहर कर सकते हैं। और यहाँ पे रियल टाइम नेटवर्क स्पीड, यहाँ पे आप ऑन करेंगे तो आपको इंटरनेट की जो भी स्पीड होगी ना वो status bar में शो होगी। आपका वाईफाई चल रहा है या फिर इंटरनेट चल रहा है, नेट चल रहा है मोबाइल का, तो यहाँ पे जो भी स्पीड आ रही होगी वो यहाँ पे शो होगी, ठीक है। इसके बाद नोटिफिकेशन आइकन का ऑप्शन आ जाता है। तो नोटिफिकेशन आइकन, जैसे कि यहाँ सेटिंग का आइकन आपको शो हो रहा है, व्हाट्सअप का आइकन, फेसबुक का आइकन, इंस्टाग्राम, ऐसे आइकन्स आ जाते हैं ना। अगर यहाँ पे नोटिफिकेशन काउंट करना चाहते हैं तो काउंट कर देंगे तो यहाँ पे नंबर्स आएंगे कि एक मैसेज आया हुआ है, दो मैसेज आए हैं। तो यहाँ पे डू नॉट शो कर देंगे तो कुछ भी नहीं शो करेगा, ये प्लेन हो जाएगा बिल्कुल। तो ये आप देख लेंगे कि आपको आइकन शो करना है या नहीं। और स्टेटस आइकन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे जो स्टेटस पे जितने भी आइकन्स हैं, जैसे आपका ब्लूटूथ और ईयरफोन का सिंबल देखने को मिल जाता है यहाँ पे ब्लूटूथ का, तो यहाँ पे बंद कर देंगे तो ब्लूटूथ का आइकन गायब हो जाएगा। आपके वीपीएन का यहाँ से आप बंद कर सकते हैं। और वाइब्रेट और साइलेंट का जो यहाँ पे आपको छोटा सा एक आइकन देखने को मिलता है वो बंद कर सकते हैं। वाईफाई का आइकन, बैटरी का आइकन, मोबाइल नेटवर्क, अलार्म और aeroplane mode, volt, data usage, सारा यहाँ पे बंद कर दिया है मैंने। आप देख सकते हैं बिल्कुल प्लेन हो गया है।
ठीक है। और ये आपका इंटरनेट का स्पीड रह गया है, इंटरनेट की स्पीड आपको बाहर देखने को मिल जाती है। यहाँ से अगर बंद कर देती हूँ ये भी गायब हो जाएगा, यहाँ से अगर इसको बंद कर देती हूँ ये भी गायब हो जाएगा। तो ये बिल्कुल आपका खाली हो गया status bar, ठीक है। तो इस टाइप से आप इसको देख लेंगे कि आपको कौन-कौन से आइकन्स दिखाने हैं, कौन-कौन से हटाने हैं। मैंने यहाँ पे सारे ऑन कर दिए हैं, अब यहाँ पे बैक कर देना है। और इसके बाद यहाँ पे मीडिया प्लेबैक कंट्रोल आ जाता है। तो यहाँ पे अपने नोटिफिकेशन ड्रॉअर के नीचे आपको छोटा सा पैनल देखने को मिल जाता है। आप वहीं पे बाहर से ही म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं, पॉज कर सकते हैं, और बाकी आपको और कुछ देखने को नहीं मिलता है। तो इस टाइप से फुल सेटिंग कर लीजिएगा notification and status bar की। और नार्जो के ऊपर अलग-अलग वीडियो बना रखी है फुल सेटिंग के ऊपर, आपको जो सेटिंग चाहिए वो आपको चैनल पे देखने को मिल जाएगी, प्लेलिस्ट में विजिट कर लीजिएगा। आई होप गाइज ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।